अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फोन की भी।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो आज हम बात करेंगे CTET 31 January 2021 paper 2 पूरा प्रश्न पत्र हल। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि आपके 150 में से कितने नंबर आ रहे हैं। तो अगर आप जनरल कैटेगरी के छात्र हैं तो आपको पास होने के लिए पहले बता दें 90 नंबर लाना होगा। ओबीसी, एससी, एसटी और दोस्तों अगर आप फिजिकल हैंडीकैप छात्र हैं तो आपको पास होने के लिए 82 नंबर लाना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और आप लोग अपने नंबर मिलाना शुरू करिए। तो पहला क्वेश्चन दोस्तों आता है आपका चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी, बाल विकास व शिक्षा शास्त्र से। तो देखते हैं दोस्तों क्या है, कक्षा में अर्थपूर्ण अधिगम को प्रोत्साहित करने के लिए अध्यापिका को, ठीक है दोस्तों यहाँ पर चार विकल्प दिए गए, पहले आपको इसको पढ़ना था फिर उसके बाद आपको आंसर करना था। इसका जो सही आंसर होगा पहला और तीसरा, मतलब देखिए विद्यार्थियों की सहायता करनी चाहिए कि ये अपने मनोभावों और अभिप्रेरणों को सुव्यवस्थित कर पाए। तीसरा था विद्यार्थियों में संवाद और परिचर्चा को प्रोत्साहित करना चाहिए जिससे ये बहुपरिप्रेक्ष्य करने में सशक्त हो। तो दोस्त ये दोनों विकल्प को आपको टिक करना था, तो मतलब इसका जो तीसरा विकल्प था, पहला और तीसरा, ये सही आंसर है। अगला क्वेश्चन था कि प्रतिकूल परिस्थिति और वंचित पृष्ठभूमि वाले अधिगमकर्ताओं को संबोधित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी पद्धति प्रभावशाली नहीं है। ठीक है, नहीं है ये बता रहा था। चौथा विकल्प दोस्तों इसका हो जाएगा अधिगमकर्ताओं को विद्यालय के बाहर ट्यूशन पढ़ने के लिए कहना जिससे कि अध्यापक को उन पर अधिक ध्यान न देना पड़े। ठीक है दोस्त, इस विकल्प को हम टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन क्या आ रहा है इसको देखते हैं कि बच्चों के अधिगम में शारीरिक स्वास्थ्य और सांवेगिक अवस्था की एक महत्वपूर्ण भूमिका होती है। ठीक है, इसको टिक करना था। चौथा क्वेश्चन देखते हैं, कक्षा में प्रभावशाली अधिगम के लिए वातावरण की रचना करनी चाहिए बजाय वातावरण के। दोस्तों देखिए दो यहाँ पर खाली स्थान थे, तो एक हो जाएगा सहयोगिक और एक था प्रतिस्पर्धी, इसको हमें टिक करना था। पांचवा क्वेश्चन क्या आ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण विद्यार्थियों को अधिगम के लिए अभिप्रेरित करने के लिए प्रभावशाली पद्धति है। जिसका जो तीसरा विकल्प है दोस्तों पाठ उपलब्ध कराना, विशेषकर जब विद्यार्थी कोई नया कौशल सीख रहे हो। ठीक है, इसको हमें टिक करना था। छठा क्वेश्चन देखते हैं, बच्चों के चिंतन के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। इसका जो सही आंसर होगा, बच्चे प्रत्ययों को स्वयं नहीं सोच सकते और अध्यापक की मूल भूमिका उन्हें जानकारी उपलब्ध कराना है। ठीक है, ये चौथा विकल्प यहाँ पर करेक्ट आंसर है। सातवां क्वेश्चन दोस्तों क्या रहा हमारा, अधिगम एक और प्रक्रिया है। तो दोस्तों इसका हो जाएगा अधिगम एक जटिल और सक्रिय प्रक्रिया है। ठीक है, ये तीसरा विकल्प सही है। आठवां क्वेश्चन हमारा क्या रहा है कि अपनी कक्षा में अर्थपूर्ण अधिगम को सुसाध्य बनाने के लिए अध्यापिका को अपनी कक्षा में सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक, भाषीय, ठीक है, विविधता को चाहिए। क्या दोस्तों क्या करना चाहिए, समझना चाहिए।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, नौवां क्वेश्चन क्या रहा कि एक खाली स्थान कक्षा में अध्यापिका अपनी शिक्षा शास्त्र व आकलन की विधियों को विद्यार्थियों की व्यक्तिगत जरूरतों के अनुसार परिवर्तित करती है। क्या हो जाएगा दोस्तों? एक प्रगतिशील। ठीक है, चौथा विकल्प यहाँ पर सही है। दसवां क्वेश्चन क्या रहा कि बच्चों का विद्यालय में असफल होना निर्दिष्ट करता है कि विद्यालय इन बच्चों की आवश्यकताओं और रुचियों की पूर्ति करने में समर्थ नहीं है। ठीक है, अगर बच्चे फेल हो रहे हैं तो गलती स्कूल की ही होगी। ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या रहा कि समूह में एक दूसरे को पढ़ाने और सहायता करने से क्या होता है दोस्तों? बच्चे स्वयं की चिंतन प्रक्रिया पर आक्षेप कर सकते हैं और संज्ञानात्मक क्रियाकलाप के उच्च स्तर पर पहुंच सकते हैं। ये दोस्तों हमारा तीसरा विकल्प यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह क्या रहा कि बच्चों के समाजीकरण में विद्यालय द्वितीय कारक होता है। ठीक है, इसको टिक करना था। तेरह नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक ने प्रस्तावित किया है कि बच्चों का चिंतन गुणात्मक रूप से वयस्कों की अपेक्षा अलग होता है। तो इसका दोस्तों जो सही आंसर होगा हमारा तीसरा विकल्प जीन पियाजे। चौदह नंबर क्वेश्चन क्या रहा है कि विकास के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। तो तीसरा विकल्प देखिए दोस्तों, बच्चों के विकास में बहुत सी सांस्कृतिक विविधताएं होती हैं, इसको दोस्तों हम टिक करेंगे, आगे बढ़ेंगे। पंद्रह नंबर दोस्तों क्वेश्चन क्या रहा हमारा, निम्नलिखित में से मध्य बाल्यावस्था की अवधि का मुख्य प्रमाण चिन्ह कौन सा है। तो इसका जो सही आंसर होगा चौथा विकल्प, तर्कसंगत विचारों का विकास जो कि प्राकृतिक रूप से मूर्त है, इसको हमें टिक करना था। सोलह नंबर क्वेश्चन क्या रहा, जीन पियाजे के अनुसार बच्चे अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था में परिकल्पित, ठीक है, निगमनात्मक तर्क और प्रतिज्ञप्ति चिंतन करने में समर्थ हैं, इसको हमें टिक करना था। सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या रहा है कि लॉरेंस कोलबर्ग की नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार व्यक्ति किस अवस्था में है जब वह विश्वास करता है कि वर्तमान सामाजिक प्रणाली को सक्रियता पूर्वक बनाए रखने से धनात्मक मानवीय संबंध और सामाजिक वर्ग सुरक्षित रहता है। तो ये दोस्तों चौथा विकल्प यहाँ पर हमारा बिल्कुल करेक्ट होगा, सामाजिक क्रम व्यवस्था अभिविन्यास, इसको टिक करना था। अठारह नंबर क्वेश्चन क्या रहा हमारा, बाल्यावस्था की अवधि में विकास बहुस्तरीय और मिश्रित होता है, चौथे को हमें टिक करना था। उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे जरा हम लोग, निकट निकटस्थ विकास का क्षेत्र क्या होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा कि बच्चों के वर्तमान स्तर पर स्वतंत्र प्रदर्शन और वयस्क व अधिक कौशल वाले समकक्षियों की सहायता से बच्चे द्वारा उपार्जित किए जाने वाले प्रदर्शन के मध्य का क्षेत्र है। तीसरा विकल्प यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, बीस नंबर क्वेश्चन क्या रहा हमारा, एक प्रगतिशील कक्षा में शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान अधिगमकर्ताओं का मूल्यांकन बेहद महत्वपूर्ण है क्योंकि यह बच्चों की समझ की जानकारी देता है और अध्यापिका को अपने शिक्षा शास्त्र पर विचारने में सहायक होता है।
दूसरा विकल्प यहाँ पर सही होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों देखेंगे इक्कीस नंबर, हावर्ड गार्डनर, ठीक है ना, के बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा बुद्धि के प्रकार और अंतःस्थिति अनुपालन संभावना के अनुसार सही है? तो दोस्तों ये दूसरा विकल्प है हमारा शारीरिक गति संवेदना खिलाड़ी, ये हमारा सही आंसर है। बाईस नंबर क्वेश्चन क्या है, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चों के संज्ञानात्मक विकास में भाषा की एक महत्वपूर्ण भूमिका है, इसको टिक करेंगे। तेईस नंबर क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, बाल केंद्रित कक्षा वह है जिसमें अध्यापक लचीला है और प्रत्येक बच्चे की व्यक्तिगत आवश्यकताओं को वो पूरा करता है। ठीक है, थोड़ा हो सकता है दोस्तों आपको सही ना दिख रहा हो, लेकिन आप पेपर देखे हैं तो आपको ये सब क्वेश्चन याद होंगे। चौबीस नंबर क्वेश्चन, किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार बच्चों के संज्ञानात्मक विकास में सांस्कृतिक उपकरण एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं? लेव वाइगोत्स्की। ठीक है, इसको हमें टिक करना था। पच्चीस नंबर क्वेश्चन क्या रहा कि कक्षा में सभी लिंगों में जेंडर रूढ़िवादिता कम करने और विकास के विस्तार की संभावनाओं को बढ़ाने के लिए प्रभावशाली पद्धति कौन सी है? तो दूसरा विकल्प होगा क्रियाकलाप के लिए मिश्रित लिंग समूह बनाना और विचार विमर्श को प्रोत्साहित करना, इसको हमें टिक करना था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, अध्यापकों को कक्षा में बहुभाषीयता को समझना चाहिए, एक गुण और साधन। तीसरा विकल्प यहाँ पर बिल्कुल हमारा करेक्ट है। तो दोस्तों सत्ताईस नंबर क्वेश्चन क्या रहा है कि प्रतिभाशाली और सृजनात्मक बच्चों की आवश्यकताओं को किस प्रकार संबोधित किया जा सकता है? तो इसका सही आंसर होगा चुनौतीपूर्ण कार्य और निरसता को दूर करने के लिए क्रियाकलाप देकर। तीसरा विकल्प यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन अट्ठाईस नंबर, पठन वैफल्य बच्चों की पहचान किस प्रकार की जा सकती है? तो उनके पढ़ने और लिखने की कौशलता के विश्लेषण से। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर पहला विकल्प सही होगा। उनतीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि आंशिक दृष्टि वाले विद्यार्थियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सी अधिगम सामग्री उपयुक्त नहीं है? तो आंशिक दृष्टि वाले बच्चों के लिए छोटी मुद्रा वाली कार्य सीट, इसको टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग कि समावेशी शिक्षा के पीछे अंतर्हित विचार क्या दोस्तों दार्शनिकता के सभी बच्चों को नियमित विद्यालय में समान शिक्षा पाने का अधिकार है। तो दोस्तों यहाँ पर दूसरा विकल्प सही था। तो चलिए दोस्तों हमारे पहले तीस क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं। तो अब आपको देखना है कि पहले तीस में से आपके कितने नंबर बन रहे हैं। ठीक है, अब दोस्तों हम बढ़ेंगे पार्ट टू। ठीक है, भाग गणित व विज्ञान यहाँ पर है, मैथमेटिक्स एंड साइंस। अगर दोस्तों आपने एसएसटी ले रखा है तो उसकी भी भाई जो आंसर है ना उसको भी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ठीक है, आपको बिल्कुल परेशान नहीं होना है। फिलहाल मैथमेटिक्स को शुरू करते हैं। अगर आपने एसएसटी लिया है थोड़ा वीडियो को बढ़ा दीजिएगा, नहीं तो इस आंसर को भी देखिए कि अगर आपने मैथ और साइंस लिया होता तो आपका पेपर कैसा जाता। तो चलिए इकतीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। माध्यमिक विद्यालय में दो दशमलव वाली संख्याओं के गुणनफल की संकल्पना का परिचय देने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी सर्वाधिक उपयुक्त रणनीति होगी? तो प्रक्रिया का चित्रात्मक रूप से प्रदर्शन करना चाहिए। चौथा विकल्प यहाँ पर सही है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा गणित शिक्षण का संकीर्ण उद्देश्य है? तो विद्यार्थियों को संख्याओं और संख्याओं पर होने वाली संक्रियाओं का संचालन करने में निपुण करना, ये पहला विकल्प सही है।
ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तैंतीस नंबर बहुत ही खराब मतलब आया, दिख नहीं रहा है। चलिए देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सी दोस्तों योजना विद्यार्थियों को प्रश्नों को हल करने का शिक्षण देने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है। तो देखिए विद्यार्थियों को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए कि वे प्रश्न का मतलब अवलोकन करें। ठीक है दोस्तों, आपको दिख नहीं रहा लेकिन आपने पेपर दिया है तो आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। निम्नलिखित में से अशुद्ध कथन को चुनना है। तो देखिए दोस्तों अशुद्ध कथन को चुनना है, तो यहाँ पर कुछ लिखा है कि बाल की संरचना में अनुसंधान, ठीक है, नहीं होता है। ठीक है, ये वाला दोस्तों आंसर फिलहाल सही होगा, नहीं वाला देख लीजिएगा जरा ध्यान से। ठीक है, अब अच्छे क्वेश्चन दोस्तों आपको दिखेंगे, ठीक है, अच्छी क्वालिटी में। विद्यार्थियों में गणित अधिगम का मूल्यांकन करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी योजना वांछनीय है? तो इसका जो सही आंसर होगा, विद्यार्थियों की अपने उत्तरों को समर्थन देने की क्षमता मूल्यांकन का महत्वपूर्ण आधार होना चाहिए। पहला विकल्प यहाँ पर करेक्ट होगा। छत्तीस नंबर क्वेश्चन क्या रहा कि एक आकृति का त्रिभुज होने के लिए शर्त है कि तीन रेखाखंडों का सम्मिलन हो। जी हाँ दोस्तों, आवश्यक और पर्याप्त दोनों ही शर्त है, पहला विकल्प सही है। सैंतीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि निम्नलिखित कथनों पर आपको ध्यान देना, यदि मतलब ए बराबर दिया गया, यदि एन सम है तो एन स्क्वायर सम होगा, बी एन स्क्वायर सम नहीं है तो एन सम नहीं है, यदि एन स्क्वायर सम है तो एन सम है, यदि एन सम नहीं है तो एन स्क्वायर सम नहीं है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? सी ए का विलोम है। ठीक है दोस्तों, मतलब ये वाला ए का विलोम है। तो दोस्तों अड़तीस नंबर क्वेश्चन हमारा क्या रहा, दृष्टिबाधित विद्यार्थियों के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग गणित शिक्षण अधिगम के साधनों के रूप में नहीं किया जा सकता? तो इसका आंसर होगा दोस्तों जियो जेब्रा, इसको हमें टिक करना था। उनतालीस नंबर क्वेश्चन क्या रहा कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो गणितीय कथन प्रतिबंधित हो सकते हैं, दूसरा विकल्प यहाँ पर करेक्ट आंसर है। चालीस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, समावेशी कक्षा में पठन अक्षमता वाले विविध बाधित क्षमता के छात्रों के गणित अधिगम के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो पठन अक्षमता केवल भाषा सीखने को प्रभावित करती है, न कि गणितीय अधिगम को, ये दूसरा विकल्प। ठीक है, इकतालीस नंबर क्वेश्चन दोस्तों आ गया, छह अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या के विभिन्न अभाज्य गुणनखंडों की संख्या होगी दोस्तों, तो इसका जो सही आंसर होगा पहला विकल्प होगा, इसको हमें टिक करना था पांच। बयालीस नंबर क्वेश्चन क्या रहा कि यदि आठ अंकीय संख्या, ये दोस्तों लिखा one seven nine x zero nine one y अट्ठासी से विभाज्य है तो दोस्तों एक्स माइनस वाई का मान होगा, तो इसका जो आंसर आएगा दोस्तों ये चौथा विकल्प दो आ जाएगा। तिरालीस नंबर क्वेश्चन क्या है कि मान लीजिए दोस्तों ए बराबर ग्यारह बटे तेरह, तेरह बटे चौदह, पंद्रह बटे सत्रह, ए बी सी का मान है, निम्नलिखित में से कौन सा सही होगा? तो दोस्तों जो पहला विकल्प है ग्यारह बटे तेरह, ठीक है, यही वाला आपका सही होगा, ठीक है ना, लेस देन दोस्तों पंद्रह बटे सत्रह है, लेस देन तेरह बटे चौदह।
अगला क्वेश्चन क्या रहा हमारा कि यदि दोस्तों जीरो दशमलव एक तीन नौ प्लस जीरो दशमलव सात पाँच ये सब दोस्तों दिया गया है तो आपको के का मान बताना था। इसका जो सही आंसर आएगा पहला विकल्प आ जाएगा, ठीक है, जीरो दशमलव वन जीरो सेवन वन। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, यदि ए का मान दोस्तों दिया गया बी का दिया गया तो निम्न में से कौन सा ए और बी के बीच स्थित नहीं है? इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों दूसरा विकल्प हो जाएगा माइनस सात बटे नौ। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम कि एक दशमलव सात गुणे दस की घाते चार और बारह दशमलव पाँच गुणे दस की घाते माइनस छः के गुणनफल को मानक रूप में के इंटू टेन की पावर एन द्वारा व्यक्त किया जाता है तो टू के प्लस एन का मान होगा। तो इसका जो सही आंसर आएगा दोस्तों हमारा दूसरा विकल्प आएगा तीन दशमलव दो पाँच। अगला क्वेश्चन देखते हैं सैंतालीस नंबर, दो संख्याएं दोस्तों तीन दशमलव मतलब तीन अनुपात पाँच के अनुपात में है, यदि प्रत्येक संख्या में बारह जोड़ा जाए तो यह अनुपात पांच अनुपात सात हो जाता है, दी गई संख्याओं का योग होगा। तो आपका दोस्तों पहला विकल्प हो जाएगा फोर्टी एट। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन क्या रहा, किसी वस्तु का अंकित मूल्य आठ सौ चालीस रुपए है, एक दुकानदार इस वस्तु को अंकित मूल्य पर पंद्रह परसेंट की छूट देकर बेचता है, फिर भी दोस्तों उसे उन्नीस प्रतिशत का लाभ होता है, वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा? तो इसका आंसर होगा दोस्तों हमारा छह सौ रुपए। उनचास नंबर क्वेश्चन क्या है, यदि दोस्तों दिया गया फाइव एक्स माइनस सेवन बटे थ्री प्लस टू बराबर फोर एक्स माइनस थ्री बटे फोर प्लस फोर एक्स, तो एट एक्स प्लस पाँच का मान होगा, इसका सही आंसर आएगा हमारा छः। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं अब पचास नंबर क्वेश्चन है कि मान लीजिए पी का मान दोस्तों दिया गया बारह x y minus ten y square minus अट्ठारह एक्स स्क्वायर, क्यू का दोस्तों मान दिया गया, आर का मान दिया गया है, तो हमें p plus q minus r का मान बताना था। इसका जो सही आंसर आएगा दूसरा विकल्प आएगा बीस x y minus three x square minus three y square, इसको टिक करेंगे, आगे बढ़ेंगे। इक्यावन नंबर क्वेश्चन था दोस्तों, यदि x की power four plus one by x की पावर फोर का मान दिया गया है तो x minus one by x का मान बताना था, तो ये हो जाएगा हमारा चौथा विकल्प। ठीक है, बावन नंबर क्वेश्चन क्या रहा, यदि दोस्तों पंद्रह एक्स स्क्वायर माइनस छब्बीस एक्स प्लस आठ बराबर a x plus b c x plus d है, जहाँ ए और सी धनात्मक पूर्णांक है, तो two a plus b minus c minus two d का मान क्या है? तो सही आंसर आएगा दोस्तों हमारा चौथा विकल्प वन आ जाएगा। तिरपन नंबर क्वेश्चन क्या रहा है इसको जरा देखते हैं। यदि दोस्तों त्रिभुज एबीसी और त्रिभुज डीईएफ में यदि ए बी बराबर ई एफ, बी सी बराबर डी तथा सी ए बराबर एफ डी है तो क्या हो जाएगा दोस्तों, त्रिभुज एबीसी सर्वांगसम त्रिभुज एफ ई डी। ठीक है ना, इसको हम टिक करेंगे और हम आगे बढ़ेंगे। चौवन नंबर दोस्तों क्वेश्चन क्या रहा कि निम्न में से कौन सी एक समकोण त्रिभुज की भुजाएं हो सकती हैं? तो इसका जो सही आंसर आएगा दूसरा विकल्प आएगा दोस्तों पैंसठ सेंटीमीटर, बहत्तर सेंटीमीटर और सत्तानवे सेंटीमीटर, इसको टिक करना था। अगला क्वेश्चन देखते हैं पचपन नंबर, किसी बहुफलक के सात फलक हैं और दस शीर्ष हैं, इस बहुफलक के किनारों की संख्या होगी, इसका आंसर आएगा दोस्तों हमारा पंद्रह। इसको टिक करते हैं। छप्पन नंबर क्वेश्चन क्या रहा, त्रिभुज एबीसी में भुजा एबी को ई तक और भुजा सी ए को डी तक बढ़ाया जाता है, तो कोण बी ए डी एक सौ पच्चीस अंश, कोण ई बी सी सौ अंश है, तो निम्न में से कौन सा सत्य आपको ये बताना। तो दोस्तों पहला विकल्प हो जाएगा त्रिभुज मतलब कोण एबीसी और कोण एसीबी का अंतर पैंतीस अंश होगा। सत्तावन नंबर क्वेश्चन देखा जाए कि समलम पी क्यू आर एस में पी क्यू, ठीक है, समांतर एस आर और पी क्यू तथा एस आर का अनुपात तीन अनुपात दो है। यदि समलम का क्षेत्रफल 480 सेंटीमीटर स्क्वायर है तो पी क्यू तथा एस आर के बीच की दूरी 12 सेंटीमीटर है, तो आपको एस आर की लंबाई बताना था, तो इसका आंसर आएगा हमारा बत्तीस सेंटीमीटर। अट्ठावन नंबर क्वेश्चन क्या रहा हमारा कि 28 सेंटीमीटर गुणे 10 सेंटीमीटर माप वाले एक आयताकार कागज के टुकड़े को बिना अतिव्यापन किए मोड़कर एक 10 सेंटीमीटर ऊंचाई का बेलन बनाया गया, तो बेलन की धारिता लीटर में क्या होगी? पाई का मान दोस्तों दिया था बाईस बटे सात मान लेना है आपको। इसका जो सही आंसर आएगा चौथा विकल्प। उनसठ नंबर क्वेश्चन, किसी घन का आयतन दोस्तों दो हजार एक सौ सत्तानवे सेंटीमीटर क्यूब है, इसका पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल सेंटीमीटर में क्या होगा? तो इसका आंसर आएगा दोस्तों हमारा छह सौ छिहत्तर। अंतिम क्वेश्चन दोस्तों गणित का कि निम्न आंकड़ों के लिए परिसर बहुलक तथा माध्य माध्यक का मतलब माध्य क्या होगा? तो सही आंसर आएगा दोस्तों हमारा नाइन। ठीक है, तो देखिए दोस्तों हमारे यहाँ मैथ के भी तीस क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं, तो आपको ये सोचना है कि आपने गणित में आखिर कितने नंबर कर पाए। चलिए अब आगे बढ़ेंगे। इकसठ में दोस्तों कुछ विज्ञान के क्वेश्चन अब आपको देखने को मिलेंगे। निम्नलिखित कथन में से कौन सा विज्ञान की प्रकृति का सबसे अच्छा वर्णन करता है? पहला विकल्प देखिए कि वैज्ञानिक अपने कार्य में पूर्ण रूप से निष्पक्ष होते हैं, इसको मैं टिक करेंगे, आगे बढ़ेंगे। बासठ नंबर क्वेश्चन, विज्ञान की पाठ्यचर्या में संज्ञानात्मक वैधता का अर्थ होता है, ठीक है, शिक्षार्थियों के संज्ञानात्मक स्तर के अनुसार सामग्री का समायोजन। चौथा विकल्प टिक करेंगे। तिरसठ नंबर क्वेश्चन, एनसीएफ 2005 के अनुसार उच्च प्राथमिक स्तर के विज्ञान की पाठ्यचर्या में निम्नलिखित में से कौन सा अनुशंसित है? तो इसका दोस्तों जो पहले विकल्प होगा ए, बी और डी, मतलब अवधारणाओं को रोजमर्रा के अनुभव की समझ बनाने से जोड़ना जोड़ा जाना चाहिए। बी है दोस्तों कि अवधारणाओं तक गतिविधियों प्रयोगों द्वारा पहुंचा जाना चाहिए, और डी है कि अवधारणाओं के साथ नियम और सिद्धांतों को पेश करने की आवश्यकता होती है। इसको टिक करेंगे। चौसठ नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों से पहचाने जो कि विज्ञान के बारे में सत्य है। सभी वैज्ञानिक विचारों को नियंत्रित प्रयोगों द्वारा खोजा और परखा जाता है। ठीक है, चौथा विकल्प यहाँ पर सही होगा। पैंसठ नंबर क्वेश्चन क्या रहा है कि ईसु के एक सप्ताह के लिए मौसम की रिपोर्ट एकत्र करने का एक व्यक्तिगत कार्य दिया गया। नीचे दिए गए आकलन संकेतनों मतलब संकेतकों से पहचाने कि ईसु कहाँ गलत हो गई। देखिए दोस्तों, वह समझती है कि अधिक अधिकतम और न्यूनतम तापमान की सीमा प्रतिदिन भिन्न है। ये दोस्तों दूसरा विकल्प यहाँ पर सही होगा।
छियासठ नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से क्या शिक्षार्थियों में संकल्पना की कमी को समझाने के लिए उपयोगी रणनीति है, समझने के लिए, ठीक है, अवधारणा मानचित्रण का उपयोग करना चाहिए, पहला विकल्प सही है। सड़सठ नंबर क्वेश्चन देखेंगे, विज्ञान को पढ़ाने के लिए और अधिक लड़कियों को प्रोत्साहित करने के लिए आप निम्न सभी प्रकारों को अपना सकते हैं, सिर्फ एक को छोड़कर। ध्यान रखिए कि दोस्तों विज्ञान की कक्षा में लड़कियां हमेशा हावी रहे, ठीक है ना, इसको। अड़सठ नंबर क्वेश्चन, विज्ञान शिक्षक को और अधिक अपसारी प्रश्न पूछने चाहिए क्योंकि ए सी डी इसका सही आंसर है, मतलब दोस्तों यह गहन सोच को प्रोत्साहित और विकसित करता है, यह सोचने की युक्तियों को विकसित करता है, यह शिक्षार्थियों में सृजनात्मक व्यवहार के आकलन में सहायता करता है। तो ये दोस्तों करेक्ट आंसर होगा। उनहत्तर नंबर क्वेश्चन, कक्षा में प्रदर्शनों का उपयोग मुख्य रूप से शिक्षार्थियों को शामिल करता है, क्या दोस्तों दृश्य और श्रवण सीखना, तीसरा विकल्प करेक्ट आंसर। सत्तर नंबर क्वेश्चन, घनत्व की अवधारणा के लिए शिक्षण के लिए जांच उपागम का उपयोग करके अपनी विज्ञान कक्षा के लिए प्रयोजन क्रम दें। सी बी ए मतलब दोस्तों क्या हो जाएगा, शिक्षार्थियों को एक छोटी नाव डिजाइन करने के लिए कहें जो कि एक किलोग्राम वजन ले जा सके, ठीक है, पहले ये, फिर उसके बाद शिक्षार्थियों को विभिन्न वस्तुओं के साथ टब में पानी के साथ खेलने का अवसर दें, फिर शिक्षार्थियों को तैरने और डूबने वाली वस्तुओं के बीच संबंध निर्धारित करने का अवसर दें। तो दोस्तों ये आपका कुछ क्रम बनेगा। आगे बढ़ते हैं इकहत्तर नंबर क्वेश्चन, वाई कोई एक ऐसा पौधा है जिसमें क्लोरोफिल या हरित लयक नहीं होता, वाई क्या हो सकता है? दोस्तों ये हो जाएगा आपका कसकुटा या अमरबेल। बहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या आ रहा हमारा कि नीचे दिया गया कौन सा कथन सही है? तो देखिए बृहदांत्र क्षुद्रांत की अपेक्षा चौड़ी तथा छोटी होती है, ठीक है ना। तो कुछ चीजें दोस्तों आप इंग्लिश में भी देख लिया करिए अगर हिंदी समझ में ना आए। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन, रेशम कीट के जीवन चक्र और रेशम फाइबर के उत्पादन के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो चौथा विकल्प देखिए प्यूपा या कोशिश विकसित होकर केटरपिलर बन जाता है, चौथा विकल्प यहाँ पर गाइस बिल्कुल करेक्ट आंसर। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या रहा कि निम्नलिखित में से कौन सा कौन मतलब सही मिलान का निरूपण करता है? सही मिलान का दोस्तों आपको देखना था, तो ये होगा हमारा चौथा विकल्प, ठीक है। मतलब दोस्तों आपका ए का होगा दूसरा, मतलब देखिए सिकुड़ कर और शिथिल होकर शरीर की गति में सहायता करती है, ये होगा दोस्तों दूसरा मतलब पेशी। और बी का दोस्तों हो जाएगा हमारा चौथा वाला, देखिए कठोर संरचना जो कंकाल बनाती है इसको दोस्तों हम बोलते हैं अस्थि बोलते हैं। और सी का दोस्तों होगा पहला कंकाल का भाग जिसे झुकाया जा सकता है, इसे दोस्तों बोलेंगे उपास्थि। वच की अस्थि और मेरुदंड को जोड़कर बक्से की रचना करता है दोस्त, इसको हम बोलेंगे पसली या पिंजर, ठीक है। ये आपका सही मिलान था। अब बढ़ते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से मानवों की कौन सी ग्रंथि दो अधिक हार्मोन स्रावित करती है? इसका आंसर होगा दोस्तों हमारा पीयूष।
छिहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या रहा हमारा, नीचे दिया गया कौन सा कथन सही है आपको ये बताना है। सभी अधातुएं अतन्य तन्य मतलब नहीं होती हैं, मतलब सभी अधातुएं क्या होती है, अतन्य होती है। अगला क्वेश्चन क्या रहा, वाई कोई मानव निर्मित रेशा फाइबर है जिसे प्राकृतिक स्रोत से प्राप्त किया जाता है। वाई क्या हो सकता है दोस्तों, ये होगा आपका रेयान। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन देखेंगे, नीचे दी गई तालिका का आपको अध्ययन करना है, ठीक है ना। तालिका एक तरफ आपका ईंधन, उष्मीय मान, अवस्था, ज्वलन ताप दिया गया। सी विकल्प देखिए, मध्यम गैस मध्यम, ठीक है, आपका यही वाला आंसर सही होगा। किसमें घरेलू ईंधन के रूप में कौन सा सबसे अधिक उपयुक्त होगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी विशिष्ट क्षेत्र में विशिष्ट रूप से पाई जाने वाली स्पीसीज को क्या कहते हैं? इसको दोस्तों बोलते हैं विशेष क्षेत्रीय स्पीसीज, ठीक है ना, इसको टिक करेंगे। अस्सी नंबर क्वेश्चन, धातु एक्स और धातु वाई को उसके लवण विलयन से विस्थापित कर देती है, परंतु धातु जेड को उसके लवण विलयन से विस्थापित करने योग्य नहीं है। इनमें सबसे ज्यादा अभिक्रियाशील धातु कौन सी होगी? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा वो होगा हमारा जेड। इक्यासी नंबर क्वेश्चन, किसी बिंब से प्रकाश किरणें किसी पृष्ठ पर गिरती हैं तथा पूर्णतः विस्तृत ढंग से परावर्तित हो जाती हैं। आप इस बिंब के प्रतिबिंब की प्रकृति के बारे में क्या कह सकते हैं? तो सही आंसर होगा दोस्तों दूसरा विकल्प, कोई प्रतिबिंब नहीं बनेगा, इसको टिक करेंगे। तो बयासी नंबर क्वेश्चन क्या रहा है कि अपने कमरे में फर्श पर रखे किसी विशाल बॉक्स को सरकाने के लिए रेशमा को निम्नलिखित बलों में से किसमें अधिक बल लगाना चाहिए? तो इसका आंसर होगा दोस्तों तीसरा विकल्प, स्थैतिक घर्षण, ठीक है ना, स्टैटिक फ्रिक्शन। तिरासी नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सही कथन की आपको पहचान करना है। ध्वनि निर्वात में गमन नहीं कर सकती, इसको टिक करेंगे। चौरासी नंबर क्वेश्चन क्या रहा कि नीचे दिया गया कौन सा समुच्चय ऐसे द्रव्यों को सम, समाविष्ट करता है जो विद्युत के हीन चालक। इसका आंसर होगा दोस्तों शैम्पू, वनस्पति तेल और आसुत तेल। पचासी नंबर क्वेश्चन क्या रहा कि नीचे दिया गया कौन सा समुच्चय रासायनिक परिवर्तनों को समाविष्ट करता है? इसका सही आंसर होगा लोहे को जंग लगना, कागज का जलना, भोजन का पाचन। ये दोस्तों आपका सही आंसर होगा। छियासी नंबर क्वेश्चन देखते हैं, नीना किराने की कुछ वस्तुएं खरीदने के लिए साइकिल से बाजार जा रही थी। बाजार उसके घर से चार किलोमीटर दूर है। उसने पहले दस मिनट, ठीक है, बारह किलोमीटर प्रति आवर की चाल से गमन किया। उसे रास्ते में उसकी मित्र निखत मिलती है, जिसे वह रुक कर पंद्रह मिनट बातचीत करती है। इसके पश्चात वह अपनी यात्रा आठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से फिर से आरंभ करती है। उसकी यात्रा की औसत चाल क्या होगी? ये आंसर होगा दोस्तों आपका छह किलोमीटर प्रति घंटा।
सत्तासी नंबर क्वेश्चन क्या रहा है, इसको देखेंगे आप। लवण और जल के मिश्रण को पृथक करने की प्रक्रिया में निम्नलिखित में से कौन सहायक नहीं होगा? इसका आंसर होगा दोस्तों हमारा निस्यंदन। अट्ठासी नंबर क्वेश्चन, नीचे दिए गए प्रकाश के कौन से गुणधर्मों का उपयोग छाया बनने की परिघटना की व्याख्या के लिए किया जा सकता है? डी और ए, मतलब प्रकाश अपारदर्शी वस्तुओं से नहीं गुजरता है, प्रकाश सरल रेखा में गमन करता है, ये सही आंसर होगा। नवासी नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन मतलब सही कथन को आपको पहचानना है, तो सही आंसर होगा आपका कि चिकनी मृदा में महीन कणों का अनुपात दोमट मृदा की अपेक्षा उच्चतर होता है। ठीक है, नब्बे नंबर क्वेश्चन, विटामिन एक्स की हीनता कमी के कारण मसूड़ों से रुधिर बहने लगता है। यह विटामिन खनिज वाई के अवशोषण के लिए आवश्यक है तथा एक्स भोजन जेड में पाया जाता है। एक्स, वाई और जेड को पहचानिए। एक्स आपका विटामिन सी है, वाई दोस्तों आयरन है आपका, और जेड नींबू वंश के फल है। तो गाइस हमारे यहाँ पर तीस क्वेश्चन विज्ञान के भी कंप्लीट होते हैं, तो आप अपने नंबर चेक कर सकते हैं कि आखिर आपके विज्ञान में कितने नंबर बन रहे हैं। अब दोस्तों हम बढ़ेंगे आगे सोशल स्टडीज या सोशल साइंस, मतलब सामाजिक अध्ययन या सामाजिक विज्ञान की तरफ। ठीक है, अगर आपने नहीं ले रखा तो वीडियो का आप यहाँ से आगे बढ़ा दीजिएगा। तो दोस्तों इसमें इकतीस नंबर क्वेश्चन क्या रहा है इसको जरा देखते हैं, ठीक है ना, और निर्देश क्या दिया गया इसको जरा देख लीजिए। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प विकल्प आपको चुनना है। ठीक है, कथन एक क्या लिखा है, चोल मंदिर धार्मिक, सामाजिक एवं सांस्कृतिक जीवन के केंद्र थे। कथन भी दोस्तों चोल कांस्य प्रतिमाएं देवी देवताओं की थी, पर कुछ प्रतिमाएं भक्तों की भी थी। तो देखिए दोस्तों ए व बी दोनों सही है, किंतु ए का सही स्पष्टीकरण भी नहीं है। ये आपका दूसरा विकल्प सही होगा यहाँ पर। बत्तीस नंबर क्वेश्चन क्या था, कथन दोस्तों यहाँ पर ए और बी दिया गया है कि दिल्ली के सुल्तानों के समय, ठीक है ना, तवारीख के लेखकों ने मतलब जन्मसिद्ध अधिकार और लिंग भेद पर आधारित आदर्श समाज व्यवस्था बनाने बनाए रखने की सलाह दी थी। कथन दोस्तों बी क्या था, उनके विचार से सारे लोग सहमत होते थे। देखिए ए सही है किंतु बी आपका यहाँ पर क्या है, ये आपका गलत है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या रहा दोस्तों, कथन ए यहाँ पर दिया गया रजिया ने अपने अभिलेखों में अपना नाम पुरुषों जैसा लिखकर अपने पुरुष होने का भ्रम पैदा किया। कथन भी दोस्तों क्या है कि तवारीख, ठीक है ना, के लेखकों ने सामाजिक तथा लिंग भेद को आधार बनाकर यह तर्क दिया कि पुरुष स्त्रियों की तुलना में श्रेष्ठ होते हैं। ए गलत है किंतु बी आपके यहाँ पर क्या है दोस्तों सही है। ठीक है, आसान क्वेश्चन थे ये सब। फिर उसके बाद चौंतीस नंबर क्वेश्चन, कथन ए अकबर, जहांगीर और शाहजहां ने सुल्तान ए कुल सर्वत्र शांति के विचारों को शासन का सिद्धांत बनाया। कथन भी देखिए दोस्तों, विभिन्न धर्मों से जुड़े हुए व्यक्तियों के साथ विचार विमर्श से अकबर की समझ बनी जो कि विद्वान धार्मिक रीति और ठीक है ना मताधता पर बल देते हैं जो अक्सर कट्टर होते हैं। यहाँ ए और दोस्तों बी दोनों सही है किंतु ए का कारण मतलब बी है, ठीक है ना। और ए का दोस्तों जो कारण था वो बी था, पहला विकल्प सही होगा। पैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या है, कथन एक दिया गया दोस्तों, दिल्ली के सुल्तानों और मुगलों के काल में श्रेणीबद्ध समाज ज्यादा सरल हो गया। कथन भी दोस्तों क्या है, जनजातीय समाज कई असमान वर्गों में विभाजित नहीं था। तो देखिए दोस्तों आपका ए गलत है किंतु बी आपका यहाँ पर सही है, चौथा विकल्प सही होगा। छत्तीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे अब हम लोग। कथन ए, बहादुर शाह जफर ने मुखियाओं और शासकों को चिट्ठी लिखकर अंग्रेजों से लड़ने के लिए भारतीय राज्यों का एक संघ बनाने का अध्ययन किया। कथन भी दोस्तों क्या है कि बहादुर शाह जफर ने अठारह सौ सत्तावन के बगावत को अपना समर्थन देने के फैसला ने स्थिति रातों रात पीड़ित बगातियों के पक्ष में बदल दी। ए और बी दोस्तों दोनों सही है, ए ने बी को सुनिश्चित किया, ठीक है, पहला विकल्प। अगला क्वेश्चन दोस्तों, औपनिवेशिक काल के दौरान महिलाएं जाति एवं सुधार के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प गलत है? तो प्रार्थना समाज में केवल हिंदू ग्रंथों पर विचार विमर्श किया गया। दूसरा विकल्प दोस्तों यहाँ पर सही आंसर होगा। अड़तीस नंबर क्वेश्चन, तेलंगाना राज्य भारत के किस राज्य का हिस्सा था? इसका आंसर होगा दोस्तों हमारा आंध्र प्रदेश का पहले था हिस्सा। उनतालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दें और लोकतंत्र में संचार माध्यम की सही भूमिका का आपको चयन करना है। इसे समाचार के माध्यम से नागरिकों को सूचना पहुंचानी चाहिए। केवल ए और सही आंसर सही होगा दोस्तों। इसे हर दृष्टिकोण की चर्चा भी करनी चाहिए। पहला विकल्प सही होगा। चालीस नंबर क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा विज्ञान रूढ़िवादी चित्रण या जेंडर स्टीरियोटाइप का उदाहरण नहीं हो, ठीक है ना, मतलब नहीं है। इसका आंसर होगा दोस्तों स्पोर्ट्स जूते के विज्ञापन में एक लड़की फुटबॉल खेलती हुई। अगला क्वेश्चन देखते हैं इकतालीस नंबर के नीचे दिए गए लक्षणों ए और बी के आधार पर महाद्वीप की पहचान आपको करना है। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया होगा। देखिए यह विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है जो पूरी तरह से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। इसे द्वीपीय महाद्वीप भी कहा जाता है। इसका आंसर होगा हमारा ऑस्ट्रेलिया। बयालीस नंबर क्वेश्चन, सौर मंडल में हम जैसे जैसे सूर्य से दूर जाते हैं तो क्या होता है दोस्तों, ग्रहों द्वारा सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमण करने की अवधि बढ़ती जाती है। तीसरा विकल्प सही हो जाएगा। तिरालीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, कल्पना करें कि यदि पृथ्वी अपने कक्षीय समतल की ओर नहीं झुकी होती तो क्या होता है दोस्तों, इसका सही आंसर प्रदीप्त वृत्त और देशांतर रेखाएं एक दूसरे से मिल जाती, किसी क्षेत्र विशेष में कोई मौसमी परिवर्तन नहीं होता। तो दोस्तों आपका सही आंसर ए और सी होगा। चौवालीस नंबर क्वेश्चन, भारत में शरद ऋतु के संबंध में कथन ए, बी और सी पर विचार कीजिए और सही विकल्प का आपको चयन करना है। ए, बी, सी दोस्तों तीनों गलत है। इस मौसम को दक्षिणी पश्चिम मानसून के नाम से भी जाना जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर तीनों गलत है, फिलहाल यही आपका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी नदियां सुंदरबन डेल्टा का निर्माण करती है? तो दोस्तों गंगा और ब्रह्मपुत्र हो जाएगा इसका आंसर। छियालीस नंबर क्वेश्चन क्या रहा, नीचे दिए गए लक्षणों ए और बी के आधार पर वायुमंडलीय परत की पहचान आपको करना है। अंतरिक्ष से प्रवेश करने वाले उल्कापिंड इस परत पर में आने से जल जाते हैं। इस परत में बढ़ती ऊंचाई के साथ तापमान घटता है। इसका आंसर होगा दोस्तों हमारा मध्यमंडल।
अगला क्वेश्चन है, आपतन का संबंध है सूर्य ऊर्जा के साथ, पहला विकल्प यहाँ पर सही होगा। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन क्या है, उचित विकल्पों के साथ निम्नलिखित का आपको मिलान करना है। तो देखिए दोस्तों हमारा जो पहला होगा, ठीक है ना, शंकुधारी वन दोस्तों महाद्वीपों का पूर्वी किनारा यहाँ पर सही होगा। भूमध्य सागरीय वनस्पति का दोस्तों आंसर होगा महाद्वीपों का पश्चिमी एवं दक्षिणी पश्चिमी किनारा। उसके बाद देखिए उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन दोस्तों ये हो जाएगा दृढ़ काष्ठ वाले वृक्ष हो जाएंगे, शीतोष्ण सदाबहार वन, ठीक है, इसका आंसर होगा दोस्तों हमारा नरम काष्ठ वाले सदाबहार वृक्ष। ठीक है, आपका जो सही आंसर था ये दोस्तों आपका दूसरा विकल्प यहाँ पर सही होगा। अगला क्वेश्चन, नीचे दिए गए दोनों कथनों पर ध्यान दें और उचित आपको विकल्प का चयन करना है। कथन ये है दोस्तों कि सहारा रेगिस्तान एक समय में पूर्णतया हरा भरा मैदान था। कथन बी, सहारा की गुफाओं से प्राप्त चित्र नदियां, मगर, हाथी, शेर, पशु मतलब पशु तथा बकरियां दर्शाते। ए और दोस्तों बी क्या है ना, दोनों यहाँ पर सही है। पचास नंबर क्वेश्चन क्या है, डॉल्फिन के बारे में दिए गए ए, बी और सी कथनों पर विचार कीजिए और सही विकल्प का आपको चयन करना है। ठीक है, ए बी सी यहाँ पर तीनों सही, मतलब गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी के अलवण जल में डॉल्फिन पाई जाती है। डॉल्फिन ठीक है अभयारण्य बिहार राज्य में अवस्थित है। डॉल्फिन की उपस्थिति से जल की शुद्धता का पता चलता है। तो दोस्तों यहाँ पर आपका तीसरा विकल्प सही है। इक्यावन नंबर क्वेश्चन क्या है कि बायोगैस बायोगैस मतलब अनिवार्य रूप से निम्न में से किनका मिश्रण होती है, मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड का। बावन नंबर क्वेश्चन, संसाधन के बारे में कथन ए और बी पर आपको विचार करना है और सही उत्तर का आपको चयन करना है। ए गलत है परंतु बी सही है, मतलब सभी संसाधनों का आर्थिक मूल्य होता है। समय और प्रौद्योगिकी दो महत्वपूर्ण कारक है जो पदार्थों को संसाधन में परिवर्तित कर सकते हैं। तीसरा विकल्प यहाँ पर करेक्ट है। तिरपन नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि निम्न में से ऊर्जा के परंपरागत स्रोत के समूह की पहचान आपको करना है। तो दोस्तों खनिज खनिज तेल हो गया, प्राकृतिक गैस हो गया, ईंधन हो गया, तीस, तीसरा विकल्प। चौवन नंबर क्वेश्चन क्या है कि प्राकृतिक संसाधनों के प्रकार को उनके वर्गीकरण के साथ आपको मिलान करना है। तो दोस्तों हमारा जो पहला हो जाएगा, एक तरफ वर्गीकरण का आधार है संसाधन के प्रकार, तो पहला का दोस्तों पहला हो जाएगा विकास व प्रयोग का स्तर वास्तविक और संभाव्य हो जाएगा। ठीक है, उद्गम का दोस्तों जैव और अजैव हो जाएगा। वितरण का दोस्तों हो जाएगा सर्वव्यापक और स्थानिक हो जाएगा। और चौथा का दोस्तों भंडार का हो जाएगा नवीकरणीय और अनवीकरणीय। ठीक है, मतलब आपका दोस्तों बिल्कुल ये सही पहले से ही मिलाया गया था। आगे बढ़ते हैं। कथन ए, लगभग दोस्तों बारह हजार साल पहले भारत में कई क्षेत्रों में गर्मी बढ़ने के कारण घास वाले मैदान बनने लगे। कथन बी, हिरण, बारहसिंगा, बकरी, भेड़ और मवेशी जैसे जानवरों की संख्या बढ़ गई। ए और बी दोनों सही है, किंतु ए का कारण बी आपका यहाँ पर नहीं है। ठीक है ना, इसको टिक करेंगे। छप्पन नंबर क्वेश्चन, पूरा स्थलों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो दोस्त इसका आंसर हो जाएगा वह स्थान जहां वस्तुओं के अवशेष मिलते हैं, सिर्फ यहाँ पर ए विकल्प सही है।
सत्तावन नंबर क्वेश्चन क्या है कि हड़प्पा सभ्यता के लोग बनाते थे दोस्तों, क्या ए और डी मतलब दोस्तों पत्थर की मोहरे सोने से बने बर्तन बनाते थे हड़प्पा सभ्यता में, सोचिए सोने के बर्तन। अट्ठावन नंबर क्वेश्चन, एक महापाषाण कब्र में दो कंकालों के अवशेष थे, इन दोनों में से महिला के कंकाल का अनुमान लगाने हेतु देखना होगा। ए और सी मतलब दोस्तों हड्डियों की संरचना, कंकालों के आकार, इनको आपको दोस्तों यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा। उनसठ नंबर क्वेश्चन क्या रहा हमारा, प्रारंभिक काल से शुरू करके आरोही क्रम में निम्नलिखित को मतलब सजाना है आपको। तो देखिए दोस्तों पहले हो जाएगा आपका वेदों की रचना की शुरुआत, महापाषाणों के निर्माण की शुरुआत, इनाम गांव में कृषकों का निवास और फिर लास्ट में चरक। ठीक है, ये आपका दोस्तों सही है। अब दोस्तों देखते हैं आज का अगला प्रश्न, साठ नंबर क्वेश्चन क्या रहा हमारा, हाल के काल से शुरू करके अवरोही क्रम या उल्टा में निम्नलिखित को आपको सजाना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर भी जो सही आंसर होगा ए बी सी डी, मतलब लोहे के प्रयोग में बढ़ोतरी, नगर आहा सिक्के, उपमहाद्वीपी में लोहे के प्रयोग की शुरुआत, ठीक है, अरिकामुड पतन में बसना, संगम साहित्य की रचना की शुरुआत। तो मतलब आपका जो सही आंसर होगा दोस्तों यहाँ ए बी सी डी नहीं होगा, यहाँ पर दोस्तों होगा आपका ए होगा, सी होगा, बी होगा और डी होगा। इसको जरा ध्यान रखिएगा, पहले आपका ए होगा, फिर सी होगा, फिर दोस्तों बी होगा और लास्ट में डी होगा। ठीक है, ये हो चुका है। अब चलिए दोस्तों देखते हैं इकसठ नंबर क्वेश्चन। देखिए अध्याय के अंत में दिए गए प्रश्नों के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही है, आपको ये बताना था। ये विद्यार्थियों के अवधारणाओं को अपने शब्दों में बताने और मुद्दों पर बात विवाद करने के लिए औसत प्रेरित करता है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर ए, बी और सी तीनों सही होगा। बी में क्या दोस्तों, प्रोजेक्ट कार्य, तुलना और विभेद करना अध्याय के अंत में दिए गए प्रश्नों के प्रकार हैं। ये अधिगमकर्ताओं में कक्षा में पहले पढ़ाई की गई अवधारणाओं की समझ विस्तृत करता है। ठीक है ना दोस्तों, तीनों सही होगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन क्या रहा है कि सामाजिक और राजनीतिक जीवन की पाठ्य पुस्तकों में क्या होता है दोस्तों, इसको जरा देखिए। ए, बी और सी मतलब क्या है, सामाजिक और राजनीतिक मुद्दों की परिभाषाएं और विवरण दिया गया है। संस्थाओं और प्रक्रियाओं को ऐसे चित्रित किया गया है जैसे कि वे उसी तरह कार्यान्वित हों जैसा संविधान में उनकी कल्पना की गई है। सी में दोस्तों क्या लोगों व क्षेत्रों से जुड़े विभिन्न ठोस उदाहरण को प्रस्तुत किया गया, मतलब यहाँ पर तीनों विकल्प सही है। तिरसठ नंबर क्वेश्चन क्या आ रहा है कि डॉक्टर अंबेडकर के, ठीक है ना, कोरे गांव जाते हुए अनुभव का वर्णन करते हुए एक शिक्षक पूछते हैं, क्या आपको लगता है कि स्टेशन पर लोगों ने डॉक्टर अंबेडकर और उनके भाइयों के प्रति भेदभाव किया है? तो इस प्रश्न में शिक्षक किस कौशल पर जोर दे रहे हैं? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा परिस्थितियों से अनुमान लगाना, मतलब चौथा विकल्प यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर।
अगला क्वेश्चन दोस्तों देखते हैं, बाजार का परिचय देने के लिए दोस्तों कौन सी मतलब शिक्षा शास्त्रीय विधि का सर्वोत्तम हो सकती है? देखिए मानचित्र में स्कूल के आसपास के बाजारों को इंगित करना। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर थोड़ा क्लियर नहीं दिख रहा, लेकिन अगर आपने पेपर दिया होगा तो आपको ये समझ में आ रहा होगा। पैंसठ नंबर क्वेश्चन दोस्तों था, ये बढ़िया से लिखा था, ठीक है। एक शिक्षक के तौर पर आप इस कविता का मतलब कविता दोस्तों दिया गया तो इसका आंसर हो जाएगा मानवीय शुद्धता जन्म से निर्धारित होती है, ये आपका सही आंसर होगा, इसको जरा ध्यान रखिएगा। छियासठ नंबर क्वेश्चन क्या रहा, सामाजिक विज्ञान के पाठ्यचर्या उच्च प्राथमिक स्तर पर केंद्रित करता है। ए, बी और सी तीनों दोस्तों। पृथ्वी के जीवन के आवास के रूप में समझ बनाना, अपने क्षेत्र, राज्य और देश का अध्ययन करना, भारत के अतीत और सामाजिक मतलब सामयिक दोस्तों विकास का अध्ययन करना, ठीक है। तीनों आपके यहाँ पर विकल्प सही है। अब बढ़ेंगे आज के अगले प्रश्न की तरफ हम लोग। सड़सठ नंबर क्वेश्चन क्या रहा, ग्लोब और प्रकाश स्रोत का इस्तेमाल करके एक शिक्षक निम्न में से किन अवधारणाओं को दर्शा सकता है? इसका आंसर होगा दोस्तों परिक्रमण, दिन रात और मौसमी परिवर्तन। जी हाँ दोस्तों, आपका तीसरा विकल्प यहाँ पर बिल्कुल सही है। अड़सठ नंबर क्वेश्चन क्या रहा कि एक शिक्षक के तौर पर आप इतिहास के लोहा बनाने वाले फैक्ट्री मालिक विषय पर चर्चा करते हुए भूगोल की पाठ्य पुस्तकों के किस अध्याय के साथ इसका अंतर संबंध स्थापित कर सकते हैं? इसका आंसर होगा दोस्तों खनिज संसाधन, उद्योग, ऊर्जा संसाधन, ठीक है ना। ये आपका तीसरा विकल्प यहाँ पर सही होगा। अगला क्वेश्चन क्या रहा कि एक शहर के स्कूल में भूगोल की कक्षा में वनों के प्रकार विषय का परिचय देने के लिए सर्वोत्तम विधि होगी विद्यालय के समीप वन का क्षेत्र भ्रमण का आयोजन करना, ठीक है, इसको टिक करेंगे। सत्तर नंबर क्वेश्चन क्या रहा कि भूकंप पर चर्चा के दौरान व्यवहारिक कौशल अधिगमकर्ताओं को विकसित करने हेतु शिक्षक को बल देना चाहिए। किस पर दोस्तों? भूकंप के दौरान बरती जाने वाली सावधानियां। चौथा विकल्प यहाँ पर आपका सही आंसर। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है, इसको जरा हम देखेंगे। तवा बांध क्षेत्र के स्थानीय लोग 1990 के दशक में अपने जीवन यापन से जुड़े कौन से अधिकार के लिए संगठित हुए थे? तो मछली पकड़ने का अधिकार, यहाँ पर चौथा विकल्प सही होगा। बहत्तर नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी व्याख्या विविधता का उचित प्रतीक है? यह लोगों के विशिष्टता को स्वीकारता है। जी हाँ दोस्त, यहाँ पहला विकल्प सही होगा। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या रहा, भारतीय लोकतंत्र के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? भारतीय जनता का एक छोटा सा हिस्सा भारतीय स्वतंत्रता से पहले भी मतदान कर सकता था, यहाँ पर तीसरा विकल्प सही होगा। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या, भारत में ग्राम पंचायत कितने वर्षों के कार्यकाल के लिए चुना जाता है? तो इसका आंसर होगा दोस्तों हमारा पांच साल। फिर अगला क्वेश्चन, पुलिस थाने के प्रभारी का पदनाम क्या होता है? तो दोस्तों स्टेशन हाउस अफसर, इसको टिक करेंगे। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है, हिंदू उत्तराधिकारी अधिनियम में लाए गए 2005 के संशोधन ने निम्नलिखित में से क्या मुहैया करवाया? आंसर होगा दोस्तों महिलाओं का पारिवारिक संपत्ति में बराबर हिस्सेदारी का अधिकार।
चौथा विकल्प सही होगा। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है दोस्तों कि भारतीय संविधान की व्याख्या का अंतिम अर्थ निर्णायक किसे माना जाता है? तो इसका आंसर होगा हमारा न्यायपालिका। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या आ रहा है कि अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी को निम्नलिखित में से कौन से समुदाय को न्याय दिलाने के लिए पारित किया गया था? तो इसका आंसर होगा आदिवासी एवं दलित के लिए। उन्यासी नंबर क्वेश्चन क्या है कि ऐसी राजनीतिक व्यवस्था जिसमें एक से ज्यादा स्तर की सरकारें हो उसे कहा जाता है, इसको बोलते हैं हम संघवाद। अस्सी नंबर क्वेश्चन दोस्तों देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी नीति सामाजिक न्याय को प्रोत्साहित करती है? ए और बी दोनों, मतलब सरकारी नौकरियों की सूचीगत दलील, ठीक है, दलित जाति के उम्मीदवार को आरक्षण देना, न्यूनतम मेहनताना कानून पारित करना। जी हाँ दोस्तों, आपका यहाँ पर पहला विकल्प सही होगा। अगला क्वेश्चन क्या रहा हमारा कि नई दिल्ली, ठीक है, के वास्तुशैली की चर्चा में एक शिक्षक को केंद्रित करना चाहिए। क्या दोस्तों, कैसे यह ब्रिटिश महत्ता और विस्मय का भाव पैदा करता है? जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर दूसरा विकल्प आपका करेक्ट आंसर होगा। बयासी नंबर क्वेश्चन क्या रहा है कि इतिहास शिक्षण का उद्देश्य केंद्रित होना चाहिए कहाँ पर दोस्तों? उन मुद्दों की पहचान करना जो वर्तमान में प्रासंगिक है। ठीक है, यहाँ पर पहला विकल्प सही होगा। तिरासी नंबर क्वेश्चन क्या है कि समसामयिक मुद्दों को सामाजिक विज्ञान की कक्षा में लाने के क्या उद्देश्य होने चाहिए? तो देखिए यहाँ पर दोस्तों आपका ए और बी और डी तीन विकल्प सही है, मतलब देश से जुड़े मुद्दों के प्रति रुचि को बढ़ावा, विश्लेषण और आलोचनात्मक मूल्यांकन करने का कौशल विकसित करना, विद्यालय परिसर के अधिगम और विद्यालय के बाहर की दुनिया को जोड़ने के अधिगमकर्ताओं की मदद। ये तीन विकल्प सही है। अगला क्वेश्चन दोस्तों क्या है कि सामाजिक विज्ञान की कक्षा में समानता पर चर्चा करते समय उद्देश्य होना चाहिए। ए और बी और सी सही है, मतलब अधिगमकर्ताओं के साथ गरिमा से जुड़े मुद्दों को संबोधित करना, सभी का सम्मान करने के प्रति अधिगमकर्ताओं के संवेदनशील करना, संविधान में परिलक्षित मूल्यों पर आधारित होना। ये दोस्तों तीसरा विकल्प यहाँ पर सही होगा। पचासी नंबर क्वेश्चन क्या आ रहा है कि कक्षा और समाज में व्याप्त विविधता को संबोधित करने के लिए सामाजिक विज्ञान के शिक्षकों को चाहिए, क्या चाहिए दोस्तों? ए और सी, मतलब विभिन्न संस्कृतियों से जुड़े उदाहरणों को की मतलब कक्षा में चर्चा शामिल करें, अपने व्यक्तिगत अनुभवों को कक्षा में साझा करने के लिए विद्यार्थियों को प्रेरित करना चाहिए। तीसरा विकल्प यहाँ पर सही होगा। छियासी नंबर क्वेश्चन क्या रहा है कि सामाजिक विज्ञान में आकलन को बल देना चाहिए, अपने अधिगम को विभिन्न दैनिक परिस्थितियों से जोड़ने की अधिगमकर्ताओं की क्षमता का मूल्यांकन करना। जी हाँ दोस्तों, दूसरा विकल्प यहाँ पर सही होगा। सत्तासी नंबर क्वेश्चन क्या रहा, द्वितीयक स्रोत का उदाहरण है। तो दोस्तों यहाँ हो जाएगा सी ए बेली द्वारा लिखित एन इलस्ट्रेट, ठीक है दोस्तों, हिस्ट्री ऑफ मॉडर्न इंडिया, ये आपका तीसरा विकल्प यहाँ पर सही होगा।
अट्ठासी नंबर क्वेश्चन क्या रहा हमारा, औपनिवेशिक भारत में स्त्री शिक्षा पर चर्चा करने के लिए विद्यार्थी निम्न आत्मकथाओं में से किसको संदर्भित कर सकते हैं? ताराबाई शिंदे कृति स्त्री पुरुष तुलना। जी हाँ दोस्तों, इसको हम टिक करेंगे यहाँ पर। नवासी नंबर क्वेश्चन, भूगोल शिक्षण को किन मुद्दों से जुड़े संदर्भ में परिप्रेक्ष्य का विकास करना चाहिए? इसका आंसर होगा ए, बी और डी, मतलब संसाधन और संरक्षण, विकास और विस्थापन, मानव विकास। मतलब यहाँ पर आपका दूसरा विकल्प करेक्ट होगा। नब्बे नंबर क्वेश्चन क्या रहा, एक सक्रिय सामाजिक विज्ञान की कक्षा अधिगमकर्ताओं को प्रेरित करती है किसमें दोस्तों? चुनौतीपूर्ण प्रोजेक्ट में भागीदारी, ठीक है ना, भागीदार बनाना। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए हमने सामाजिक अध्ययन के साठ क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया है। तो अब आपको बताना कि आखिर आपके साठ में से कितने नंबर बन रहे हैं, ठीक है। अब दोस्तों देखते हैं आज का अगला पार्ट। तो दोस्तों अब चलिए शुरू करते हैं भाग फोर, जिसमें अगर दोस्तों आपने लैंग्वेज वन में अगर हिंदी ले रखा होगा तो ये आपके लिए दोस्तों है, ठीक है ना। तो चलिए दोस्तों इसका आप आंसर जल्दी जल्दी मिला लीजिएगा। तो सबसे पहले क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों में से इक्यानवे से लेकर निन्यानवे तक के सभी उपयुक्त वाले आपको उत्तर विकल्प चुनना है। तो खेल की कक्षा में शुरू हुई दोस्तों, आप इसको एक बार पढ़ लीजिएगा, इतना स्क्रीनशॉट ले सकते हैं जो बच्चे नए हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आप यहाँ तक इस, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है, हो चुका है। अब चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन, व्यंग किया का सबसे उपयुक्त अर्थ होगा, या तो दोस्तों ताना मारना या तो उपहास किया। तो इन दोनों में से दोस्तों एक आंसर को सिलेक्ट किया जाएगा। फिलहाल देखते हैं क्या होता है। अगला क्वेश्चन हमारा पौष्टिक खुराक में दोनों शब्द हैं क्रमशः तद्भव और तत्सम, चौथा विकल्प सही है। तिरानवे नंबर क्वेश्चन क्या आ रहा है कि तुम्हें कौन सा खेलों में भाग लेना भावार्थ की दृष्टि से देखे तो उपयुक्त वाक्य होगा, कैसा है ये? निषेधार्थक वाक्य, ठीक है, तीसरा विकल्प यहाँ पर सही होगा। चौरानवे नंबर क्वेश्चन क्या आ रहा है कि लड़की के सवाल पूछने पर छात्र हंस पड़े क्योंकि लड़की खेल नहीं सकती थी, ठीक है ना। पंचानवे नंबर क्वेश्चन क्या था कि आपके विचार से लड़की को सफलता की सबसे बड़ी प्रेरणा किसने दी, तो उसका आंसर होगा उसकी मां ने। छियानवे नंबर क्वेश्चन क्या था कि शिक्षक के उत्तर से उसके बारे में धारणा बनती है कि वह कैसा था दोस्तों, कठोर था। सत्तानवे नंबर क्वेश्चन क्या रहा हमारा कि लड़की के अनुसार सब कुछ संभव है यदि हो सच्ची लगन और ऊंचा इरादा। अट्ठानवे नंबर क्वेश्चन क्या रहा, गद्यांश में निहित मुख्य उद्देश्य है सफलता के लिए दोस्तों लगन और परिश्रम आवश्यक है। अगर आपने पहला टिक किया तो आपका सही नंबर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आश्चर्यचकित का विग्रह होगा, आश्चर्य से चकित। जी हाँ दोस्तों, इसका पहला विकल्प सही होगा। फिर उसके बाद देखिए निम्नलिखित काव्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्न संख्या मतलब सौ से लेकर एक सौ पांच तक का आपको सबसे उपयुक्त वाले विकल्प को चुनना है, ठीक है। ये आपका काव्यांश है, यहाँ तक आपका स्क्रीनशॉट लीजिएगा पहले, उसके बाद पूरा ले लीजिएगा। अब पहला क्वेश्चन देखते हैं कि व्याकरण की दृष्टि से इंद्रधनुषी शब्द है, कैसा है दोस्तों ये विशेषण होगा।
101 नंबर क्वेश्चन क्या रहा कि अर्थ की दृष्टि से शेष से भिन्न शब्द को आपको पहचानना, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा डगर। 102 नंबर क्वेश्चन क्या रहा कि कविता का केंद्रीय स्वर होगा उत्साह और आत्मविश्वास, इसको हमें टिक करना है। 103 नंबर क्वेश्चन, दिशाएं कवि को क्यों बुला रही हैं? सफलता प्राप्त करने के लिए, दूसरा विकल्प। 104 नंबर क्वेश्चन क्या रहा, कवि को अपनी सफलता पर अटल विश्वास क्यों है? क्योंकि दोस्तों उसे रोक टोक करने वाला कोई नहीं है, उसे रुकावट नहीं दिखाई देती। इन दोनों में से दोस्तों एक आंसर सही हो जाएगा। 105 नंबर क्वेश्चन क्या रहा कि किस पंक्ति से प्रतीत होता है कि कवि का व्यक्तित्व बदल गया, मुझे आज लगता है कि मैं वह नहीं हूं, ये विकल्प आपका सही है। उसके बाद दोस्तों देखिए अगले कुछ क्वेश्चन के लिए आपके पास फिर से मतलब ठीक है विकल्प विकल्प दिया गया है, चलिए देखते हैं। त्रिभाषा सूत्र के अनुसार स्कूल में पहली भाषा जो पढ़ाई जाए वह हो या भाषा, या तो दोस्तों मातृभाषा हो या तो वहां पर क्षेत्रीय भाषा हो। 107 क्वेश्चन नंबर, व्याकरण पढ़ाने की आगमन विधि पर सर्वाधिक बल देती है क्या दोस्तों? उदाहरणों, ठीक है ना, एग्जाम्पल आप बहुत लेते हैं। 108 नंबर क्वेश्चन, भाषा के संदर्भ में संचार माध्यमों का प्रयोग न केवल सामाजिक संवेदनाएं विकसित करता है बल्कि विभिन्न माध्यमों में प्रयुक्त भाषा को समझने में मदद भी करता है, चौथा विकल्प। 109 नंबर क्वेश्चन, कहानियों की विभिन्न शैलियों पर की गई चर्चा बच्चों को मदद करती है किसमें? व्याकरण समझने में। 110 नंबर क्वेश्चन, संदर्भ में व्याकरण किस पर बल देता है? देखिए पाठ पढ़ाते समय प्रसंगवश आने वाले व्याकरण बिंदुओं को स्पष्ट करने पर, ठीक है, ये आपका दूसरा विकल्प सही होगा। 111 नंबर क्वेश्चन क्या रहा है कि प्रत्येक भाषा शिक्षक को इस बात की जानकारी जरूर होनी चाहिए कि उसकी कक्षा में बच्चों की पृष्ठभूमि क्या है। जी हाँ दोस्तों, भाषिक व सांस्कृतिक, पहला विकल्प यहाँ पर करेक्ट आंसर है। 112 नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि सातवीं कक्षा में पढ़ाने वाले ऋषभ ने बच्चों को जल संरक्षण पर आधारित सरकार द्वारा जारी पोस्टर दिखाया और चर्चा की, ठीक है, ऋषभ द्वारा प्रयुक्त सामग्री होगी, क्या होगी दोस्तों? ये होगी आपकी प्रमाणिक। 113 नंबर क्वेश्चन क्या रहा, कविता शिक्षण के समय शिक्षक द्वारा ऐसे प्रश्नोत्तर पर बल देना चाहिए जिनके उत्तर विभिन्न हों। 114 नंबर क्वेश्चन, गद्य शिक्षण में अपेक्षित नहीं है क्या दोस्तों? तार्किक शक्ति का विकास, पहला विकल्प सही होगा। 115 नंबर क्वेश्चन, हिंदी भाषा की पाठ्य पुस्तकों में हिंदीतर भाषाओं की रचनाओं को भी स्थान मिलना चाहिए ताकि दोस्तों बच्चे हिंदीतर रचनाओं की भाषिक विशेषताओं से परिचित हो सके। चौथा विकल्प यहाँ पर करेक्ट होगा। ठीक है, 116 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा शिक्षण का मतलब एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है क्या दोस्तों? हिंदी भाषा की नियम नियमबद्ध प्रकृति को पहचानना, ठीक है, तीसरा विकल्प सही होगा। 117 नंबर क्वेश्चन, भाषा परिच भाषण परिचर्चा संवाद बच्चों की क्षमता का विकास करने में सहायक है, कैसा दोस्तों? मौखिक अभिव्यक्ति, चौथा विकल्प यहाँ पर करेक्ट होगा। 118 नंबर क्वेश्चन, गद्य रचना को पद्य में रूपांतरित करना और पद्य को गद्य में रूपांतरित करना में मदद करता है, किसमें दोस्तों? अभ्यास प्रश्नों को गढ़ने में।
119 नंबर क्वेश्चन क्या रहा हमारा, आठवीं कक्षा में हिंदी भाषा सीखने सिखाने के लिए आप किस सामग्री को सर्वाधिक महत्व देंगे? इसका आंसर होगा हमारा साहित्यिक सामग्री। अगला क्वेश्चन देखिए, आप छठी कक्षा के बच्चों के लिए हिंदी भाषा सीखने सिखाने की किस पद्धति का समर्थन करेंगे जिसमें बच्चे परस्पर अंतःक्रिया करते होंगे दोस्तों? ठीक है, ये पहला विकल्प यहाँ पर सही होगा। तो गाइस यहाँ पर हिंदी के भी मतलब तीस क्वेश्चन दोस्तों हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। अब आपको ये देखना है कि आपके हिंदी में आखिर तीस में से कितने नंबर आ रहे हैं। अब देखिए दोस्तों, अगर आपने लैंग्वेज वन हिंदी ले रखी थी तो सिंपल सी बात है, अब पार्ट फाइव में हम आएंगे और यहाँ पर लैंग्वेज टू आपकी क्या होगी, इंग्लिश होगी। ठीक है दोस्तों, ये सही क्रम है। अगर आपने कुछ गलती कर रखा होगा तो आपसे गलती हो गई होगी, क्योंकि देखिए दोस्तों यहाँ पर 120 नंबर तक आप इसी में पहले आपको इंग्लिश भी दिखा होगा। तो कुछ बच्चे क्या करते हैं कि पहले भाई इसी में मतलब हिंदी भी कर दिया, अब इसी का दोस्तों इंग्लिश भी आप कराते हैं, ये आपसे गलती होती है। चलिए ठीक है, तो आते हैं इंग्लिश में। अब अब देखिए दोस्तों, रीड the passage, पहले आपको पैसेज पढ़ना था जहाँ पर 121 से 128 क्वेश्चन के आंसर मिलेंगे, ठीक है ना। तो पहला 121 नंबर क्वेश्चन क्या है, विच, यहाँ पर दोस्तों कुछ ठीक से नहीं दिख रहा, देखिए the word embarrassed here means क्या हो जाएगा दोस्तों, फॉलोड हो जाएगा, पहला दूसरा विकल्प सही होगा। 122 नंबर क्वेश्चन एर एग्जाम्पल बाय, ठीक है, ओवरकमिंग ऑल डिफिकल्टीज, ठीक है दोस्तों यहाँ पर ओवरकमिंग मीन्स क्या हो जाएगा दोस्तों, आपका कंक्यूरिंग हो जाएगा, ठीक है, आपका पहला विकल्प सही हो जाएगा। 123 नंबर क्वेश्चन क्या रहा हमारा, living a life which embarrassed tradition, which part of speech is the underlined word, तो दोस्तों ये हो जाएगा आपका प्रोनाउन, ठीक है, इसको टिक करेंगे। 124 नंबर क्वेश्चन क्या रहा, विच टू, ठीक है ना, contradictory kinds of experience did, ठीक है, Kamala Devi have in her childhood, क्या हो जाएगा दोस्तों, question and questioning and questioning. 125 number question क्या रहा, her father did not believe in removing, ठीक है ना दोस्तों, ब्राह्मणिकल रिस्ट्रिक्शंस, तीसरा विकल्प सही हो जाएगा। 126 number question, which of the following statements is not correct of her grandmother, तो दोस्तों हो जाएगा she believe that women should leads a secure life, तीसरा विकल्प सही हो जाएगा। 127 नंबर क्वेश्चन क्या रहा, which of the following statements is correct about her mother, she struggled through life, ठीक है ना, सिम्पलिंगिंग, ठीक है, ये हो जाएगा दोस्तों तीसरा विकल्प सही हो जाएगा। 128 नंबर क्वेश्चन क्या है, स्टडी द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा both A and B are right. मतलब क्या है दोस्तों, पहला Kamala Devi mother read to her from newspaper and magazines, music was a source of great, ठीक है, कंफर्ट ऑफ टू हर, मतलब ठीक है, ये हो जाएगा दोस्तों, ये दोनों आपका सही है। अब अगला क्वेश्चन दोस्तों आएगा, उससे पहले भी आपको डायरेक्शन दिया गया है, इसको आपको पढ़ना था 129 से 135 क्वेश्चन के लिए।
आप इसका आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा यहाँ तक, उसके बाद दोस्तों दोबारा यहाँ तक लीजिएगा, यहाँ तक ले लीजिएगा, ठीक है ना। पूरा स्क्रीनशॉट हो गया। आप चलिए सीधे क्वेश्चन पर आते हैं। विच इकोनॉमिक स्ट्रेंथ्स, ठीक है ना, डिटरमाइंड द स्कोप, तो द डिटरमाइंड मीन्स क्या हो जाएगा दोस्तों, स्टैब्लिश्ड हो जाएगा, ठीक है, तीसरा विकल्प। 130 क्वेश्चन नंबर क्या रहा, our social and economic goal क्या part of speech of the underline word is, ये हो जाएगा आपका कंजक्शन। 131 नंबर क्वेश्चन क्या है कि in the Indian context the concept of the word concept means क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर आपका हो जाएगा idea. 132 number question, the independence was achieved in India through a long struggle, ठीक है, तीसरा विकल्प सही हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग 133 number, our leaders vision of independent India was based on. तो दोस्तों हो सकता है कि आपको इस क्वेश्चन में कॉमन नंबर मिल सकता है, तो फिलहाल इसमें हम स्टार लगाते हैं, ठीक है, देखते हैं क्या होता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। 134 number, in addition to economic growth our society as a consequence also needs क्या हो जाएगा दोस्तों, to give importance to cultural varieties, ठीक है, आपका चौथा विकल्प सही हो जाएगा। 135 नंबर क्वेश्चन क्या रहा, study the following statements. Along with economic growth we also want to develop a united nation with one aim. A noble and liberal society depends entirely on economic wealth. तो दोस्तों आपका ए इज राइट होगा और बी इज क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है, इसको हम टिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों देखिए अगले क्वेश्चन के लिए भी आपको डायरेक्शन दिया गया है, मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन को अब आपको चूज करना है। 36 नंबर क्वेश्चन क्या रहा है, इसको हम देखेंगे। What does free writing approach to writing promote. तो दोस्तों इसका पहला विकल्प हो जाएगा understanding of content and fluency, ठीक है दोस्तों, अगर आपने इसको टिक किया तो एक नंबर आपके बन गए। 137 नंबर क्वेश्चन क्या है दोस्तों, pedagogical grammar means that teaching grammar in context, ठीक है, इसको आपको टिक करना था। 138 नंबर क्वेश्चन क्या रहा, which one of the following is not, ठीक है ना, advocated as an element for assessment in a poem. तो दोस्तों थीम ऑफ द पोएम, चौथा विकल्प यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। एक सौ उनतालीस नंबर क्वेश्चन क्या रहा, a teacher asked her learners to watch a movie two days ago and now she asked them to have a discussion on what would they do if they were the hero heroine of the movie, what is the assessment task known as. ये हो जाएगा दोस्तों आपका तीसरा विकल्प यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है ना, एक्स्ट्रापोलेटिव टास्क, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, 140 नंबर क्या है, what does fluency in reading means, ability to read a text without any mistake at all. ये दोस्तों हो जाएगा चौथा विकल्प। 141 number question, which of the following statements are true of language in India, C and D. मतलब दोस्तों सी कौन सी दोस्तों आपका, Hindi is the official language of India, English is the associate official language of India. ये दोस्तों आपका सही आंसर होगा।
एक सौ बयालीस number question, declarative knowledge in learning grammar refers to क्या हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा knowing the rules of grammatical item, ठीक है, ये हो जाएगा तीसरा विकल्प। एक सौ तिरालीस number question, habit formation through repetition is a component of which method, audio linguism, ठीक है दोस्तों, ये हो जाएगा आपका चौथा विकल्प। तो अगला क्वेश्चन दोस्तों देख सकते हो चौवालीस number, a teacher of class seven ask her learner to bring at least two of three objects from home and she asked them to exchange the objects among themselves. She now asks them to describe the objects in their hands in at least 10 sentences. What are the objects known as in language teaching learning materials? तो दोस्त ये हो जाएगा आपका तीसरा विकल्प रेलर, ठीक है। 145 नंबर क्वेश्चन अब हम देखेंगे, which one of the following components is a process in top down approach to teaching learning of listening, recognising prominent details दोस्तों, ठीक है, ये हो जाएगा पहला विकल्प। 146 नंबर क्वेश्चन क्या रहा, a teacher arrange her learners into pairs and give give मतलब them a text two of paragraphs, one learners in the pair reads out the text of the other and the partner takes the direction, ठीक है ना, डिस्टेंस है दोस्तों, डायरेक्शन नहीं। Then the process is reversed, what is the known as, क्या हो जाएगा दोस्तों, जिगसा डिक्शन, ठीक है, ये आपका तीसरा विकल्प। एक सौ सैंतालीस नंबर क्वेश्चन अब हम देखने वाले हैं, ठीक है, mechanics of language in speaking skill includes, ये हो जाएगा दोस्तों आपका प्रोनाउंसिएशन, ग्रामर एंड वोकेबलरी, ठीक है, तीसरा विकल्प से हो जाएगा। 148 नंबर क्वेश्चन क्या रहा हमारा, Jatin Raghav is reading fast looking for specific information in a, ठीक है, machinery manual, what is this reading sub skill known as, ये हो जाएगा दोस्तों आपको कहते हैं स्कैनिंग। एक सौ उनचास नंबर क्वेश्चन क्या रहा, here are some sets of words in some pattern, find what are these known as teaching learning pronunciation, ठीक है, bit bit, did did, hid head, lid lid, miss miss, pin pen, lock luck, ये हो जाएगा दोस्तों आपका कंस्ट्रक्टिव पेयर्स, तीसरा विकल्प। अंतिम क्वेश्चन दोस्तों इंग्लिश का क्या रहा, words which one recognised when one hear or see them are, ये हो जाएगा दोस्तों रिसेप्टिव वोकैबुलरी, ठीक है ना। तो ये दोस्तों हो चुका हमारा 150 क्वेश्चन। उसके बाद देखिए आपका भाग फाइव में भी हिंदी दे रखा था। फिलहाल जो बच्चे लैंग्वेज वन में हिंदी लेते हैं, ठीक है ना, और लैंग्वेज टू में दोस्तों अगर आपने इंग्लिश ले रखा होगा तो बस आपको फिर ये करने की जरूरत नहीं थी, ठीक है। आपका दोस्तों 150 में से 150 क्वेश्चन कंप्लीट होता है। अब आपको चेक करना है कि आखिर आपके नंबर कितने आ रहे हैं। वीडियो को दोस्तों एक बार और आप देख लीजिएगा जल्दी जल्दी कि आपको पता चले कि अब आप अपने नंबर काउंट करिए। 150 में से अगर आपके, ठीक है, जनरल कैटेगरी के अगर आप छात्र हैं तो पास होने के लिए 90 नंबर लाना होगा, ओबीसी कैटेगरी के छात्र हैं, एससी, एसटी या फिजिकल हैंडीकैप कैटेगरी के छात्र होंगे तो आपको दोस्तों पास होने के लिए बयासी नंबर लाना पड़ेगा। तो जल्दी से अपना नंबर मिला लीजिए। चलिए दोस्तों वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है, वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं, stay connected, have a nice day.